नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भाप लेने के फायदे और नुकसान के बारे में। भाप लेना एक सदियों पुरानी घरेलू उपाय है जिसका इस्तेमाल कई स्वास्थ्य स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। तो आइए सबसे पहले भाप यानी स्टीम लेने के फायदे के बारे में जानते हैं। सर्दी और खांसी से राहत। भाप लेने से नाक और वायु मार्ग में जमा बलगम पतला हो जाता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है और खांसी कम हो जाती है। जमा कफ निकालता है। भाप लेने से नाक और छाती में जमे कफ को साफ करने में मदद मिलती है। सर्दी, साइनसाइटिस या एलर्जी में यह ज्यादा फायदेमंद होता है। भाप लेने से रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण होने वाले जमाव को कम करने में भी मदद मिलती है। गले की खराश को कम करे। भाप गले के ऊतकों को गीला कर सकती है और जलन और खराश को कम कर सकती है। त्वचा के लिए फायदेमंद। भाप लेने से त्वचा के रोम छिद्र खुल जाते हैं, जिससे प्राकृतिक तेलों का निकलना आसान हो जाता है और मुंहासे और ब्लैक हेड्स कम हो सकते हैं। डेड स्किन सेल्स बाहर निकल जाते हैं और आपकी त्वचा ग्लो करती है। स्टीम लेने से पिंपल की समस्या भी दूर हो सकती है। स्टीम लेने से डार्क सर्कल की समस्या भी दूर होती है। स्टीम लेने से चेहरे की थकान दूर होती है। ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा मिलता है। भाप लेने से चेहरे में ऑक्सीजन पहुंचता है। आपकी त्वचा खुलकर सांस ले पाती है और अंदर से हेल्दी बनती है। साइनसाइटिस में सुधार। भाप नाक की गुहाओं में जमाव को ढीला कर सकती है और साइनस के दर्द और दबाव को कम कर सकती है। सिर दर्द से राहत। भाप नाक में रक्त प्रवाह को बढ़ा सकती है और सिर दर्द को कम करने में मदद कर सकती है। तो आइए अब भाप लेने के कुछ नुकसान के बारे में भी जानते हैं। यदि भाप बहुत गर्म हो तो यह नाक और मुंह को जला सकती है। कुछ लोगों को भाप लेने से चक्कर आ सकते हैं। यदि आपको अस्थमा या अन्य श्वसन संबंधी समस्याएं हैं तो भाप लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। आइए अब जानते हैं भाप लेने का सुरक्षित तरीका क्या है। पानी को उबाल लें और फिर इसे एक बाउल में डाल लें। भाप के बाउल के ऊपर झुकें और अपने चेहरे को एक तौलिए से ढक लें। गहरी सांस लें और भाप को अपने नाक और मुंह से अंदर लें। पाँच से दस मिनट तक भाप लें। अपनी आंखों को भाप से दूर रखें। भाप लेने के बाद अपनी त्वचा को मॉइस्चराइज करें। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि भाप लेना सभी के लिए उपयुक्त नहीं है। यदि आपको कोई स्वास्थ्य स्थिति है तो भाप लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। यदि आपको यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगा तो कृपया इसे लाइक करें और शेयर करें और अधिक स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।